Hello students, my name is Saila. आज हम लोग सीखेंगे एक्सिस बैंक का लोगो किस तरह से क्रिएट करते हैं corel draw के अंदर। सबसे पहले सॉफ्टवेयर ओपन किया। जब तक सॉफ्टवेयर लोड हो रहा है इस तरह की स्क्रीन आ गई। ब्लैंक न्यू डॉक्यूमेंट लेना है, क्लिक करना है ब्लैंक न्यू डॉक्यूमेंट के ऊपर। फिर हमें न्यू डॉक्यूमेंट की कुछ सेटिंग्स आ जाएंगी। यहाँ पर हमें डॉक्यूमेंट का नाम डालना है, जो भी फाइल हम क्रिएट कर रहे हैं, जो भी लोगो हम बनाने जा रहे हैं वो नाम हम यहाँ पर डाल सकते हैं। हम इसे एम्प्टी भी छोड़ सकते हैं। जब हम फाइल सेव करते हैं तो ऑटोमेटिकली वो फाइल का नाम सेव जो हम डालते हैं, जो नाम हम वहाँ पर डालते हैं वो फाइल के नाम में सेव हो जाता है। तो इसे हम खाली भी छोड़ सकते हैं या हम इसे नाम भी दे सकते हैं। तो मैंने एक्सिस नाम दे दिया यहाँ पर, कैपिटल लेटर में ए लेती हूँ मैं, एक्सिस, एक्सिस बैंक कर देते हैं, AXIS BANK LOGO पूरा ही ले लिया। अब मुझे प्रीसेट डेस्टिनेशन कैसा चाहिए, टाइप, फाइल का टाइप कैसा होना चाहिए, कुछ प्रीसेट दिए हुए थे। मतलब अगर मुझे कोई साइजिंग चाहिए, साइज चाहिए ए फोर ए थ्री के अलावा कुछ अलग कैटेगरी में होना चाहिए, तो मैं यहाँ से अलग अलग कैटेगरी, कैटेगरी डालती हूँ। वेब में जाऊँगी तो वेब, वेब की साइज़ के, वेब के वेबसाइट पे जो साइजेज आते हैं पेपर के वो सारे यहाँ पर दिखाएगा। कस्टम क्लिक किया तो यहाँ पर ऐसा इस तरह का दिखाएगा। तो मैंने यहाँ से ए फोर क्लिक कर दिया। यहाँ से हम लोग यूनिट सेट कर सकते हैं, कौन से यूनिट में काम करना है, मिलीमीटर, सेंटीमीटर, इंचेस वगैरह जो भी मुझे डालना है वो मैं यहाँ से डाल सकती हूँ। ओरिएंटेशन पेज मुझे लैंडस्केप चाहिए या पोर्ट्रेट चाहिए वो हम यहाँ से बोल सकते हैं। फिर एम एम में है तो मुझे यहाँ से बता रहा है ए फोर साइज़ का एम एम में विथ में हाइट कित, विथ में साइज़ कितना हुआ और हाइट में साइज़ कितना हुआ। इसी तरह अगर मैं इंचेस में कर दूंगी तो मुझे ये पूरा कैलकुलेशन यानी पूरा डायमेंशन इंचेस में दिखाएगा। Primary colour mode R G B, R G B रखना है, दो हम चेंज कर सकते हैं, सी एम वाई के और आर जी बी। तो ये प्रिंटिंग मोड है, इसमें हमें पहली बात तो इतना काम करने की ज़रूरत नहीं है, डिफ़ॉल्ट यानी आर जी बी ही रखना है, बाकी किसी चीज़ में कोई चेंजेस नहीं करने हैं। क्लिक करना है ओके के ऊपर तो आपका पेज स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। अब स्क्रॉल कर रही हूँ माउस का बटन तो जूम इन जूम आउट हो रहा है। अगर मुझे ये पेज यहाँ से उठा के यहाँ रखना है तो ये बीच का स्क्रॉल बटन हम लोग दबा के इस तरह से मूव करते हैं, ये भी होता है, मतलब हमारा माउस का बटन भी यूज़ होता है। साथ ही साथ अपने पास में टूल होता है पैनिंग के लिए, तो वो हम जूम के अंदर होता है। एच शॉर्टकट है, एच अगर हम कीबोर्ड से दबाते हैं तो पैन, पैनिंग टूल आ जाता है, या तो हम यहाँ से ये भी ले सकते हैं। तो इस तरह से हम अपना पेज यहाँ से वहाँ मूव कर सकते हैं। पिक टूल जो कि हमारा सिलेक्शन यानी सिलेक्ट पोजीशन और ट्रांसफॉर्म ऑब्जेक्ट, पिक टूल हमारा सिलेक्शन टूल है। पिक टूल जब आप लेते हो तो आपको पेज की प्रॉपर्टी हो आती है। तो पेज की प्रॉपर्टी में हम लोग ने जो वहाँ पर दिया था ए फोर साइज़, इंचेस दिए थे यूनिट, यहाँ से मैं अभी भी चेंजेस कर सकती हूँ मिलीमीटर, तो ये मुझे ऐसा दिखा रहा है। ओरिएंटेशन मैंने लैंडस्केप कर दिया तो मुझे चेंजेस दिखा रहा है, यानी जो सेटिंग हम लोग ने वहाँ पर की थी वो सब हम लोग यहाँ पर डाल सकते हैं। बस ये हम लोग अभी नहीं कर सकते, ये फाइल सेव करने के टाइम पे अगर मुझे फॉर एग्जांपल एक्सिस बैंक का लोगो नहीं बनाना, कुछ और यहाँ पर नाम देना है, तो मैं वो सेट वो नाम चेंज कहाँ पर करूँगी, सेव एज करते टाइम पे फाइल का नाम देने के लिए डॉक्यूमेंट का जो फाइल टाइप फाइल नेम होता है वहाँ पर हम लोग नाम डालेंगे तो ये नाम चेंज हो जाएगा। ओके, अब मुझे ओरिएंटेशन मुझे ठीक है ऐसे ही रखना है और ये मुझे इंचेस में ही रखना है। जूम करने के लिए स्क्रीन पे अगर पेज फिट होना चाहिए तो यहाँ से भी आप ऑप्शन लेते हो, पेज टू पेज पहला ऑप्शन, तो वो स्क्रीन के ऊपर आ जाता है पेज। अब मुझे एक्सिस बैंक का लोगो बनाना है तो एक्सिस बैंक के बैंक के लोगो में सबसे पहले तो यहाँ पर एक्सिस बैंक का लोगो होता है और उसके बाद में टेक्स्ट होता है एक्सिस और उसका रिफ्लेक्शन। वैसे तो बहुत सारे टाइप के एक्सिस बैंक के लोगो हैं, लेकिन जो हम बनाएंगे वो होगा लोगो प्लस एक्सिस बैंक लिखा होगा, एक्सिस बैंक लिखा होगा और उसका रिफ्लेक्शन होगा जिसकी ओपेसिटी कम होगी। तो सबसे पहले क्या किया, मैंने एक पॉलीगॉन ले लिया। पॉलीगॉन लेने के टाइम पे आप देखते हो कि मैं एक पॉलीगॉन क्रिएट कर रही हूँ। पॉलीगॉन में नंबर ऑफ साइड कितने हैं, फाइव दिए हुए हैं। हम इसे यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मुझे चाहिए ट्रायंगल, एक्सिस बैंक में जो लोगो बना होता है वो उसका मुझे ट्रायंगल यूज़ करना है। तो अब मेरा ये ट्रायंगल परफेक्ट है या नहीं है उसके लिए क्या करना है, इसे सबसे पहले तो मैं डिलीट कर दूं। डिलीट दबाया मैंने यहाँ से। जब मैं पॉलीगॉन क्रिएट करती हूँ तो मैं कंट्रोल के साथ में क्रिएट करूँगी। कंट्रोल प्रेस करके मैं जब क्रिएट करूँगी तो ये मुझे वाइट हाइट और विड्थ में इक्वल बताएगा, यानी प्रोपोर्शन में बताएगा। इक्वल मतलब प्रोपोर्शन। तो मुझे यहाँ से इसके नंबर ऑफ पॉइंट कम करने हैं। अब इसमें मुझे जो कलर देना है वो कलर मैं दे सकती हूँ। कलर देखो, कलर पैलेट यहाँ पर खुला हुआ है। कलर पैलेट हम पूरी ओपन करना करके देखना चाहें तो इस तरह से कलर पैलेट ओपन हो सकती है। मुझे अगर कलर के शेड्स चाहिए, एक्सिस बैंक में कलर जो होता है वो डार्क रेड होता है कुछ इस तरह का। अगर मुझे इसी के अंदर और शेड शेड्स चाहिए तो मैं क्या करूँगी, इस कलर के ऊपर प्रेस करूँगी, लेफ्ट क्लिक दबा के रखना है, तो मुझे रेड से रिलेटेड जितने कलर शेड्स बनते हैं वो पूरे यहाँ पर मिलेंगे। इससे मैं जो भी मुझे कलर चूज़ करना है, जो भी कलर सेलेक्ट करना है वो कलर मैं यहाँ से ले सकती हूँ। लेकिन मुझे अभी इतना डार्क कलर नहीं चाहिए तो मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा लाइटर, या तो ये अगर डिफ़िकल्ट लग रहा है तो क्या करेंगे, इससे एक शेड लाइटर चाहिए तो हमारे पास में यहाँ से फिल टूल ऑप्शन है, फिल टूल में जाना है। फिल टूल में पहला जो ऑप्शन है यूनिफॉर्म फिल, वो होता है सिंगल कलर के लिए, शॉर्टकट की भी आपको दिया हुआ है, दोनों भी आप यूज़ कर सकते हो। यूनिफॉर्म फिल के ऊपर क्लिक किया तो आपको यूनिफॉर्म फिल डायलॉग बॉक्स आ जाएगा, उसमें से जाना है फर्स्ट ऑप्शन मॉड्यूल। मॉड्यूल के अंदर यहाँ से हम लोग अपना कलर चूज़ करते हैं, जो कलर चाहिए उससे उससे रिलेटेड जो भी शेड चाहिए वो हम लोग यहाँ से शेड भी डालते हैं। तो मुझे एक्सिस बैंक में कैसा चाहिए कलर वैसा मैं यहाँ से रखूँगी। फॉर एग्जाम्पल मुझे ऐसा चाहिए, इतना डार्क। ऊपर जो बता रहा है ये आपका ओल्ड कलर है, जो न्यू कलर है यानी जो हम अभी सेलेक्ट करने वाले वो हमें नीचे आके दिखा रहा है। ओके दबाना है तो ये मेरा ट्रायंगल में कलर आ चुका है। अब एक्सिस बैंक में हम लोग देखते हैं इस तरह से एक छोटा ट्रायंगल कट यहाँ पर होता है, एक छोटा ट्रायंगल कट यहाँ पर होता है, यानी कुछ इस तरह से कटिंग होती है जो हमें ये ए के फॉर्म में, मतलब वो लोगो एक्सिस का ए ही हमें ट्रायंगल, ट्रायंगल को एक्चुअली हमें ए के फॉर्म में क्रिएट करना है। तो इसी ट्रायंगल को हम लोग डुप्लीकेट मारेंगे। डुप्लीकेट करने के लिए कंट्रोल डी शॉर्टकट की है, कीबोर्ड से कंट्रोल डी दबाना है तो और ओके कर देना है। यहाँ पर वो ऑफसेट पूछ रहा है हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, यानी जो आप कॉपी डुप्लीकेट ऑफसेट आप मारने वाले हो, डुप्लीकेट क्रिएट करने वाले हो, वो हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली कितना दूर होना चाहिए वो यहाँ पर दिया हुआ है। वैसे तो हम उसे मैनुअली मूव करते हैं, इसलिए इसके अंदर हमें ज़्यादा कुछ सेटिंग करनी नहीं है। तो ये इतने ऑफसेट पर आ गया। अब आपका जो सिलेक्शन टूल है उसकी हेल्प से हम इसे यहाँ से वहाँ मूव कर सकते हैं। एक तो ये तरीका हो गया कंट्रोल डी का। दूसरी चीज़, अगर मुझे ये नहीं यूज़ करना है तो मेरे पास में मैंने इसे डिलीट कर दिया। मैं अपने पिक टूल के हेल्प से सिलेक्शन लूँगी अपने ट्रायंगल का और कीबोर्ड से प्लस दबाऊंगी। प्लस साइन दबाया तो भी हमें क्या मिलता है, डुप्लीकेट मिलता है। तो प्लस साइन जितनी बार मैंने यहाँ पर क्लिक किया, मैंने एक दो तीन चार, चार बार प्लस साइन दबाया है कीबोर्ड से, तो मुझे एक दो तीन चार, चार कॉपीज़ मिल गए। एक तो हमारा ओरिजिनल था। तो इस तरह से हम लोग शॉर्टकट की कंट्रोल डी में हमें दो कीज़ दबाने पड़ रहे हैं और प्लस साइन में हमें एक ही की दबानी पड़ती है। तो इस तरह से हम लोग शॉर्टकट की को भी और ज़्यादा शॉर्ट तरीके से यूज़ करते हैं। बाकी के सारे डिलीट कर दिया। दूसरा एक और ऑप्शन है, मुझे ये इसका डुप्लीकेट निकालना है लेकिन मुझे कीबोर्ड भी यूज़ नहीं करना, तो मैंने यहाँ से इसे ड्रैग किया। अभी हम लेके जा रहे हैं, मैंने क्लिक लेफ्ट क्लिक छोड़ा नहीं है। मैं क्या करूँगी, माउस का राइट क्लिक दबाऊंगी तो मुझे वो ऑब्जेक्ट अपनी जगह पे मिलेगा और मुझे डुप्लीकेट दूसरी जगह मिला। तो इसी तरह मुझे जितने राइट क्लिक से मैं क्रिएट कर सकती हूँ, मुझे कोई भी की दबाने की ज़रूरत नहीं है, मैं इस तरह से डुप्लीकेट निकाल सकती हूँ। मुझे अभी के लिए एक की ज़रूरत है, मैंने सारे डिलीट कर दिए। अब मुझे इसका सेंटर फाइंड आउट करना है, तो सेंटर के लिए इस पर एक बार क्लिक किया तो मुझे सेंटर बता रहा है, लेकिन मुझे अपनी रूलर जो हमारी स्क्रीन के ऊपर है, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल जो हम लोग देख रहे हैं, ग्रिड लाइन रूलर के तौर पे हम इसे यूज़ करते हैं। व्यू में जाके, रूलर में जाके यहाँ पर हम इसे ऑन ऑफ करते हैं। अगर आपकी स्क्रीन पे नहीं है तो आप इसे कहाँ से ऑन करेंगे, व्यू में जाएंगे, मेन्यू बार के व्यू में जाएंगे और रूलर के ऊपर चेक करेंगे। अभी ये मैंने क्लिक कर दिया तो ये रिमूव था तो ये निकल गया। मुझे लाना है वापस तो क्या करूँगी, व्यू में जाऊँगी, रूलर के ऊपर क्लिक करूँगी तो मुझे वो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल रूलर देगा। इसे क्लिक करके ड्रैग करना है अपने ऑब्जेक्ट के ऊपर। आपका याद रखना, आपका कर्सर जो हो वो आपके ऑब्जेक्ट के ऑलमोस्ट सेंटर में होना चाहिए। यहाँ रखेंगे तो वो आपको पता नहीं चलेगा सेंटर कहाँ पर आ रहा है। तो मुझे इसे सेंटर में यहाँ पर छोड़ना है। तो ये मुझे सेंटर मिल गया स्नैपिंग के थ्रू। एक और एक चीज़, सपोज आपको स्नैप नहीं दिखाता, इसको मुझे डिलीट करना है। ये मैंने सिलेक्ट किया, रेड कलर है, कीबोर्ड से डिलीट दबा देना है। मुझे स्नैपिंग के लिए वो जो सेंटर पॉइंट डिटेक्ट कर रहा था, सपोज ये आपको डिटेक्ट नहीं कर रहा है, तो इसे ऑन कैसे करना है, व्यू में जाना है, स्नैप टू ऑब्जेक्ट, क्या शॉर्टकट की है, ऑल्ट जेड। अगर ये ऑन नहीं है, अभी तो मेरा ऑन था, मैंने ऑफ कर दिया है। अब अगर मैं इसको लेके जा रही हूँ तो मुझे स्नैपिंग के लिए कोई भी पॉइंट स्नैप नहीं कर रहा है, कोई भी पॉइंट डिटेक्ट नहीं कर रहा है। तो मुझे मुझे चाहिए कि सॉफ्टवेयर खुद बताना चाहिए कि सेंटर कहाँ पर है या उसके एंड पॉइंट कहाँ पर है। तो उसके लिए हम किसकी हेल्प लेते हैं, व्यू में जाते हैं, स्नैप टू ऑब्जेक्ट, उसके ऊपर क्लिक करना है तो वो ऑन हो जाएगी वो प्रॉपर्टी। अब मैं अगर सेंटर पॉइंट ये हॉरिजॉन्टल वर्टिकल ग्रिड लेके जाती हूँ, ऑब्जेक्ट के ऊपर अगर कर्सर लेके जाती हूँ तो मुझे सेंटर में वो स्नैप करके बताता है कि आपके ऑब्जेक्ट का सेंटर इस जगह पे आने वाला है। सेम वे मुझे हॉरिजॉन्टल भी एक सेंटर लेना है, एक सेंटर के सेंटर पार्ट दिखाना है मुझे, एक वापस से रूलर लेनी है, तो मैंने सेंटर पॉइंट वहाँ पर, वहाँ से एक रूलर सेंटर पे हॉरिजॉन्टल भी रख दिया। तो इस तरह से मैंने अपने शेप का सेंटर पॉइंट वैसे तो था लेकिन मुझे ऊपर से दिखाना था। अब इस वाले ट्रायंगल का ये वाला पॉइंट आप पकड़ेंगे, इस पॉइंट को नहीं पकड़ना, ये पॉइंट के ऊपर पकड़ना है। यानी कि आपका कर्सर जो है, अगर आप इस एरो राइट कॉर्नर के पॉइंट के ऊपर क्लिक करते हैं वो क्या करता है, स्केल करता है। लेकिन मैं इस पॉइंट के ऊपर क्लिक कर रही हूँ तो ये मुझे मूव करने का ऑप्शन देगा। तो वो मुझे रखना है किधर पे, जो मैंने सेंटर पॉइंट निकाला है वहाँ पर, इस पे रखना है दोनों का। अब प्लेसमेंट अगर बराबर है, इसी से पता चल जाता है मेरी रूलर लाइन, ग्रिड लाइन के ऊपर मेरा ट्रायंगल का बेस का लाइन आ रहा है। दोनों शेप को एक साथ सेलेक्ट करना है, मल्टीपल शेप प्रॉपर्टी, यहाँ से हम लोग यूज़ करेंगे ट्रिम, तो ये इसे काट देगा, ऊपर का पोर्शन मिल गया। अब उसी शेप का हमें ये वाला पॉइंट पकड़ना है और इधर से सेंटर पे टच करता हुआ रख देना है। अब वापस से दोनों शेप को पकड़ना है और ट्रिम कर देना है। तो ये आपका एक्सिस बैंक का लोगो, यानी लोगो आपका क्रिएट हो गया। अब इसकी आउटलाइन वगैरह अगर निकालनी है, नहीं चाहिए तो आप निकाल दो। तो ये आपका एक्सिस बैंक का लोगो बन गया, इसे चाहिए तो अब डिलीट कर दो। अब टेक्स्ट की ज़रूरत है, टेक्स्ट टूल यूज़ करेंगे उसके लिए, टेक्स्ट टाइप करने के लिए टेक्स्ट टूल लिया मैंने। टेक्स्ट टूल लेना है, सिंगल क्लिक करना है। सिंगल क्लिक करने के बाद में सारे लेटर अभी हमें कैसे चाहिए, कैपिटल, तो कैप्स लॉक ऑन करना है कीबोर्ड कीबोर्ड का और टाइप करना है Axis space bank, B A N K. फिर पिक टूल लेना है आपका, सिलेक्शन टूल। पिक टूल से इसका साइज़ यानी एज अ शेप भी बड़ा छोटा हो सकता है, या तो फिर आप पॉइंट वाइज यानी आपकी शेप टेक्स्ट की प्रॉपर्टीज़ में जो ऑप्शन आपको दिए हुए हैं उसके थ्रू भी आप इसका साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हैं। आप अपना खुद का नंबर भी डाल सकते हैं। मुझे 50 का साइज़ देना है तो मैं 50 का साइज़ दे सकती हूँ, लेकिन क्योंकि हम लोग ड्राइंग सॉफ्टवेयर कर रहे हैं तो डायरेक्टली हम लोग क्या कर सकते हैं, पिक टूल से इसका साइज़ बड़ा छोटा कर सकते हैं। अभी टेक्स्ट अगर सिलेक्टेड है तो टेक्स्ट से रिलेटेड जितनी प्रॉपर्टीज़ है सब आपको दिखा रही है। यहाँ पर क्या फॉन्ट होना चाहिए, अब एक्सिस बैंक में कौन सा फॉन्ट होता है वो फॉन्ट हम लोग यहाँ से एरियल ब्लैक ही होता है, तो ये लेके डाल देना है। अब यहाँ से अगर मैंने एरियल ब्लैक किया तो मुझे ये इसके अंदर बोल्ड इटैलिक अवेलेबल नहीं है इस फॉन्ट के अंदर। अगर मैं कोई दूसरा फॉन्ट यूज़ करूँगी तो मुझे वो मिलेगा बोल्ड, ये ये बोल्ड हो सकता है, यानी ये बोल्ड था अनबोल्ड हो सकता है। तो मुझे एरियल ब्लैक चाहिए, एरियल ब्लैक ले लिया। अंडरलाइन होता तो अंडरलाइन कर सकते थे, लेकिन अभी के लिए हमें इसे अंडरलाइन नहीं करना है। ये जो प्रॉपर्टीज़ है लेफ्ट राइट सेंटर, ये जस्टिफिकेशन, ये सब किसके लिए होती है, अलाइनमेंट। मेरा टेक्स्ट कहाँ होना चाहिए, सेंटर अलाइन होना चाहिए, राइट अलाइन होना चाहिए। पैराग्राफ जब हम करेंगे तो उसमें हम लोग इसका यूज़ सीखेंगे। इसको मैं नहीं बोल सकती लेफ्ट में जाने के लिए, राइट में जाने के लिए, क्योंकि ये मेरा सिंगल लाइन का टेक्स्ट है। तो इसे मैंने इधर ही पे रखा, यानी ये तो हमें माउस से ही मूव कर सकते हैं, लेफ्ट में जाना है, राइट में जाना है या सेंटर में जाना है। तो जहाँ पर भी आपको इसे रखना है वहाँ पर आप इसे रखिए। मुझे इसके ऐसा सेम कलर इसको भी देना है, तो कलर सैम्पलिंग के लिए colour eye dropper tool use होता है, ये लिया मैंने और यहाँ से इसके ऊपर कलर डाल दिया। अब इन दोनों का मुझे अलाइनमेंट सेम करना है, तो मैं क्या करूँगी, मेरे पास में ऑप्शन है, या तो मैं यहाँ से एक रूलर एक और प्लेस करूँगी, इसको टच करता हुआ, और अपने टेक्स्ट को थोड़ा सा नीचे मूव करना है, इसके ऊपर टच करता हुआ। साइज़ जो आपको लग रहा है जितना बड़ा छोटा करना है वो आप अभी कर लो। एक बार डुप्लीकेट मारा फिर उसके अंदर साइजिंग के अंदर करने में प्रॉब्लम ये कर सकते हैं, लेकिन करने में प्रॉब्लम ये है कि दोनों को बैलेंस करना पड़ेगा, ओरिजिनल को भी और डुप्लीकेट को भी। अब इतना कर लेने के बाद में इससे साथ में सिलेक्ट करना है, दोनों को एक साथ में सिलेक्ट करना है, प्लस साइन दबाना है, प्लस साइन फॉर डुप्लीकेट, या तो यहाँ पर हम लोग प्लस साइन नहीं दबाते, हम लोग क्या करेंगे, ऊपर का पॉइंट ड्रैग करेंगे, टॉप का पॉइंट ड्रैग करेंगे नीचे। लेकिन अभी क्या है, ये ख़राब हो सकता है, तो मैं कंट्रोल प्रेस करके दबाती हूँ। कंट्रोल प्रेस करूँगी तो ये मुझे प्रॉपर दिखाएगा। अब मुझे ये जगह पे छोड़ना है, लेकिन मुझे ओरिजिनल नहीं चाहिए, तो हमने कॉपी के लिए क्या सीखा था, राइट क्लिक, तो हम राइट क्लिक दबाएंगे तो दोनों भी मुझे मिल गया, यानी ओरिजिनल भी है मेरे पास में और राइट क्लिक दबाया तो उससे डुप्लीकेट भी है। डाउन एरो की हम लोग दबाएंगे, टॉगल कीज, उससे हम लोग इन दोनों के बीच में गैप क्रिएट कर सकते हैं। अब नीचे वाले की ओपेसिटी कम है, यानी कि वो थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट है, तो हम लोग यहाँ से ट्रांसपेरेंसी के लिए टूल यूज़ होता है ट्रांसपेरेंसी टूल। ट्रांसपेरेंसी में यहाँ जाके इसको बोलना है यूनिफॉर्म। यूनिफॉर्म में आके या तो यहाँ से हम लोग लीनियर भी ले सकते हैं। लीनियर लेने के बाद में अभी देखो प्रॉब्लम क्या आ रहा है, लीनियर दिया मैंने तो टेक्स्ट को और शेप को वो अलग अलग काउंट कर रहा है। तो हमें क्या करना है, हमें एक जैसा बनाना है, ये वैसे कोई इतना वो नहीं है, हम दोनों को भी मॉडिफाई कर सकते हैं, लेकिन अगर हमें चाहिए कि दोनों में एक ही साथ मॉडिफाई करूँ तो हमें टेक्स्ट की प्रॉपर्टी तोड़नी पड़ेगी। पहले हम लोग ये वाला तरीका देख लेते हैं। तो मुझे मैंने इतना दे दिया। सेम वे मैं इसको भी ऐसी करूँगी, वाइट पॉइंट ऊपर रख दिया मैंने और ब्लैक पॉइंट नीचे रखा, तो उससे ये कितना मुझे जैसा हमने ये ट्रायंगल के लिए यानी इस लोगो के लिए दिया है उतनी ट्रांसपेरेंसी हमें इस टेक्स्ट को भी देनी पड़ेगी बैलेंसिंग दिखाने के लिए। इसको थोड़ा सा ऊपर किया और इसको थोड़ा सा ऊपर किया इस तरह से। फिर ये रूलर यानी गाइडलाइन नहीं चाहिए तो इसे डिलीट कर दिया, इसे भी डिलीट कर दिया, सिलेक्ट एंड डिलीट। ये आपका लोगो, ये वाली भी लाइन डिलीट कर दिया और इसे हमने ग्रुप कर दिया। Thank you.